Modi के jageshwar dham में आगमन को लेकर पूरे मंदिर परिसर को पुष्पों से सजाया जा रहा है। बाकायदा जो सजावट का काम चल रहा है, पूरे मंदिर परिसर को सजाया जाएगा। प्रधानमंत्री त-, तकरीबन 22 मिनट तक जो है यहाँ मंदिर परिसर में रहेंगे और पूजा पाठ करेंगे। और इसको लेकर के जो प्रशासन है उसने पूरी तरीके से तैयारियां की हुई हैं। ये बेहद ही अद्भुत और विलक्षण मौका है। और सबसे बड़ी बात यह है कि पहले प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जो इस वक्त जो है जो यहाँ jageshwar dham पहुंचेंगे, आ, बाबा jageshwar dham के दर्शन करेंगे यहाँ पर जो है। तो इसको लेकर के जो है यहाँ पर पूरी तरीके से मंदिर परिसर को आप देखिए किस तरीके से ये पुष्पों की लड़ों से जो है पूरे मंदिर परिसर को सजाया जा रहा है। और प्रधानमंत्री के आगमन से पहले ये पूरा मंदिर परिसर इसी तरीके से फूलों से सजाया जाएगा, फूलों से पूरी तरह सुसज्जित तरीके से तैयार किया जाएगा। और इसके साथ ही जो यहाँ पर जो पूजन कराने के लिए जो पुरोहित रहेंगे, जो ब्राह्मण रहेंगे, उनको भी बाकायदा जो है सुंदर वेशभूषा के साथ प्रधानमंत्री के आगमन के लिए जो है उनको जो है निर्देश दिए गए हैं। और बाकायदा ये देखिए पूरा बेहद प्राचीन मंदिर है। अगर मैं इस मंदिर परिसर को दिखाना चाहूँ तो ये अति प्राचीन ढाई हजार साल पुराना ये मंदिर है। ये इस मंदिर का निर्माण ढाई हजार साल पहले हुआ था। लेकिन यहाँ पर अगर, आ, jageshwar dham की महिमा की बात करें तो अनादिकाल से भगवान शिव यहाँ पर मूर्त रूप में विराजमान हैं। ये मृत्युंजय, आ, जो, आ, मंत्र है वो यहाँ का, अ, अ, मेन साधना का केंद्र यहाँ पर कहा जाता है। और कहते हैं लिंग पूजा की शुरुआत सबसे पहले इसी jageshwar dham, आ, से हुई थी जो है, और उसी के बाद से पूरी दुनिया में भगवान शिव को लिंग रूप में पूजा जाने लगा जो है। तो बेहद ही आध्यात्मिक महत्व के लिहाज से बात की जाए तो ये अद्भुत, अलौकिक और दिव्य स्थान है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब यहाँ पर पहुंचेंगे और यहाँ मंत्रोच्चार के बीच जो है वो पूजन करेंगे और भगवान शिव के इस महत्व को समझने की भी कोशिश करेंगे, तो इसको लेकर के पूरे मंदिर परिसर को और पूरे मंदिर प्रांगण को और आसपास के पूरे एरिया को जो है सजाया जा रहा है और फूलों से इसी तरह से सुंदर फूलों के साथ सजा करके जो है, आ, श्रृंगार किया जा रहा है मंदिर परिसर का जो है। क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है कि अगर मानस मंदिरों की श्रृंखला की बात की जाए, मानस, आ, इस पूरे जो है क्षेत्र की, तो एक तरफ केदार, आ, आ, क्षेत्र है, दूसरी तरफ मानस क्षेत्र है। और मानस क्षेत्र में भगवान शिव का सबसे अद्वितीय मंदिर है। और कहते हैं जो द्वादश ज्योतिर्लिंग है उसमें आठवें ज्योतिर्लिंग के तौर पर जो है jageshwar dham की महिमा है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर पूजन करेंगे और भगवान शिव की आराधना करेंगे। वीडियो जर्नलिस्ट अतुल के साथ Brajesh Srivastava, News1 India, jageshwar dham, uttarakhand.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पहुंचने से पहले News1 India jageshwar dham पहुंचा है। जो पुजारी PM modi की पूजा कराएंगे उनसे सुनिए jageshwar dham की महिमा।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मानसखंड के आध्यात्मिक दौरे पर हैं और इस दौरान प्रधानमंत्री jageshwar dham आएंगे। jageshwar dham जिसको कहा जाता है द्वादश ज्योतिर्लिंगों में से एक, जो jageshwar dham है, इसकी मान्यता अपने आप में अप्रतिम है। और जो यहाँ पर शिव की आराधना जिस तरह से होती है, सप्त ऋषियों ने यहाँ पर आराधना की थी, खुद शिव यहाँ पर साक्षात विराजमान है और इसको इस मूर्त रूप के दर्शन के लिए प्रधानमंत्री यहाँ पहुंचेंगे। एक चीज ये बताइए, ये कितना बड़ा मौका, क्या इससे पहले कभी कोई प्रधानमंत्री jageshwar dham के दरबार में आया है क्या?
बहुत बड़ा सौभाग्य है हम पूरे पुरोहित वर्ग, पूरे स्थानीय लोगों को श्रीमान प्रधानमंत्री जी के आने से यहाँ सारे गांव का विकास होगा और शंकर भगवान जी का पृथ्वी में सबसे पुराना तीर्थ स्थल श्री jageshwar dham, उसमें भी यहाँ पर हिंदुस्तान में वर्णित बारह ज्योतिर्लिंग में आठवीं ज्योतिर्लिंग है और दूसरा यहाँ पर मृत्युंजय महादेव है। मृत्युंजय महादेव जी के दर्शन करने से शरीर के समस्त कष्टों का निवारण होता है। जो महामृत्युंजय मंत्र का जाप होता है हर जगह होता है, उसका मूल स्थान यही है। यहीं पर प्रथम आदि गुरु जी, आदि गुरु शंकराचार्य जी के आने का भी वर्णन मिलता है।
क्या मान्यता है और किस तरीके से यहाँ पर कहते हैं कि सबसे पहले जो शिवलिंग का पूजन था वो इसी स्थान से प्रारंभ हुआ था?
इस स्थान में शंकर भगवान जी ने हजारों वर्ष तप किया। उनको देखकर सत्पुरुषों ने और देवताओं ने शिव जी से प्रार्थना की कि आप पूरे विश्व कल्याण के लिए शिवलिंग रूप में प्रकट हो जाइए। तो सर्वप्रथम शिवलिंग रूप में इसी jageshwar dham से शिवलिंग रूप में पूजा की शुरुआत हुई। ये पहला आदि शिवलिंग है।
क्या नाम है आपका?
लक्ष्मी दत्त भट्ट। महा
ये बताइए, किस तरह जब प्रधानमंत्री पहुंचेंगे तो किस तरीके से कितने ब्राह्मण मौजूद रहेंगे, क्या कुछ तैयारियां आप लोग कर रहे हैं?
अभी तक तो सत्र पंडित जी लोग हैं जो स्वस्ति वाचन से स्वागत करेंगे और सारे मंदिरों में वेद मंत्र से महामृत्युंजय महादेव जी की, जागेश्वर ज्योतिर्लिंग बाबा की पूजा अर्चना होगी।